Hello friends, visa to explore में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट हरीश बाली। इस फूड जर्नी में हमने काफ़ी कुछ एंजॉय किया, जैसे कि आलू भजिया, उड़द दाल की जलेबी, हम विंटेज कार म्यूजियम देखने भी गए और हमने Sabarmati ashram भी विजिट किया। ओल्ड सिटी Raipur gate के साथ में Raipur Bhajiya House बहुत फेमस है। पंद्रह बीस लोग तो मेरे को यहाँ खड़े होकर भजिया खाते दिखाई दे रहे हैं। मैंने अपने लिए मिनिमम क्वांटिटी ली है सौ ग्राम, फिफ्टीन रुपीज़। आलू बोंडा, अंदर आलू की फिलिंग है। हम्म ये आलू का पकौड़ा तो बहुत सिंपल है लेकिन मज़ेदार है। इससे ज़्यादा मज़ेदार मेरे को बोंडा लगा जो मैंने भी खाया, उसका मसाला मस्त था, उसमें सूखा धनिया तो ऑसम फ्लेवर दे रहा था। अगर आप भजिया के शौकीन हैं तो this is a must visit place. मेरे को बहुत मजा मजा आया यहाँ का भजिया खाकर। अभी इन भाई साहब ने मुझे बताया कि सुबह आठ बजे से लेकर रात को डेढ़ बजे तक ये शॉप ओपन रहती है इस जगह Raipur Gate के बाजू में।
हम चांदखेड़ा से रहने वाले हैं, Ahmedabad से सत्रह किलोमीटर दूर।
हाँ हाँ
फिर भी अगर Ahmedabad में किसी को भी भजिया खाना है तो Raipur Bhajiya House के ही खाएंगे।
हाँ हाँ मेरे को ये बोंडा बहुत बढ़िया लगा।
ये वाला बहुत अच्छे।
हाँ, ये मस्त लगा। Thank you. Raipur Bhajiya house के बाजू में Urad Dal Ki Jalebi मिल रही थी मैदे के साथ, मतलब मैदा और उड़द दाल उड़द दाल मिक्स करके। तो उन्होंने मेरे को बोला अगर आप खाली उड़द दाल की जलेबी खाना चाहते हो तो लखनऊ पे चले जाओ, लगभग एक किलोमीटर दूर ऑन the state road. ये यहाँ शॉप के ओनर है। तो मैंने इनको पूछा कि भाई आपको आइडिया कैसे आया कि उड़द दाल की जलेबी, तो ये बता रहे हैं कि मेरे फादर ने स्टार्ट किया।
हाँ, मेरे फादर ने स्टार्ट किया,
हाँ हाँ उड़द दाल की जलेबी, और आज कितने साल से यही बना रहे हैं यहाँ पर। इस तरह से मोटी है जलेबी। पहला एक्सपीरियंस, टेस्ट तो मस्त है। मिठास इन्होंने बड़े कंट्रोल मैनर में डाली है कि जितना खाने में ठीक लगे उतना ही है मिठास, मतलब चाशनी सही है। उड़द दाल क्योंकि वैसे भी हेल्दी होती है तो उस मामले से ये मेरे को हेल्दी ज्यादा लग रही है। तो आप लोग उड़द दाल का बैटर बनाकर, मतलब उसको पीस कर तुरंत यूज कर लेते हो।
तुरंत यूज कर लेते हैं।
हम्म तो अभी इनसे मैं चर्चा कर रहा था तो इन्होंने मेरे को बताया कि काफी लोग उसको दही के साथ भी डिप करके खाते हैं, बासुंदी और गर्म दूध के साथ।
दूध के साथ, गर्म दूध के साथ में भी।
हम्म गुड, <laughs> आ, मस्त है। पहला एक्सपीरियंस हम लोग का उड़द दाल जलेबी। मेरे को लगता नहीं कि हिंदुस्तान में और कहाँ मिलती है, नो आइडिया, लेकिन यहाँ पहली बार देख रहा हूँ। <laughs> इस समय मैं Auto World museum Ahmedabad में विंटेज कार्स देखने आया। इस म्यूजियम के ओनर है मिस्टर प्रेमलाल भोगीलाल। यहाँ पर एक सौ छह गाड़ियों की कलेक्शन है। कुछ फेमस नाम: Rolls Royce Phantom one two three, Bentley, Daimler, Maybach का जो मॉडल देख रहे हैं ये oldest model in the world है। हिस्पैनो सुजा, इसको हंटिंग कार भी बोलते हैं, साइड में दो गन्स लग जाती हैं। मोर्स का ये मॉडल ऑलमोस्ट एक सौ बीस साल पुराना है। अगर आप यहाँ पर आना चाहते हैं तो हंड्रेड रुपीज़ की एंट्री चार्ज है, और अगर आप किसी विंटेज कार में राउंड करना चाहते हैं तो उसका चार्ज है one thousand rupees for three kilometre round. इसके अलावा यहाँ पर बाइक्स की कलेक्शन भी है और ओल्ड बगीज की कलेक्शन भी है। ये म्यूजियम सातों दिन खुला होता है, morning eight A M to evening nine P M. बाकी मज़ेदार है इस तरह की विंटेज कार कलेक्शन देखना। I am happy that I made it to this place. मेरा ओरिजिनल प्लान था कि हाफ डे स्पेंड करने का गांधीनगर में, लेकिन आज का मेरा पूरी प्लानिंग फॉल्टी हो गई है, जिसकी वजह से मैं यहाँ सिर्फ आइसक्रीम खाने के लिए आया हूँ और आइसक्रीम खा के चला जाऊँगा बैक टू Ahmedabad. ये इसका नाम है चॉकलेट सफारी। काफ़ी कुछ है, नीचे वनीला, ऊपर ये सारे ड्राई फ्रूट्स छोटे छोटे काट के डाले, और ये पेस्ट्री तो दिख रही है साथ में with lot of choco sauce. मैंने यहाँ पता लगाया टोटल जो गेम है टॉपिंग्स की है, बेस में एक आइसक्रीम रहती है, उसके अलावा अपनी ऑर्डर के हिसाब से टॉपिंग्स बदलते रहते हैं। आज से पहले मैंने जब भी इस फ्लेवर में आइसक्रीम खाई है, I think one of the best, इसमें कोई डाउट नहीं है। जो इसका मिल्क यूज़ किया गया ना, अल्टीमेट क्वालिटी का है। थोड़ा थोड़ा खाएंगे तो तीन लोग मिलकर खा सकते हैं। That way quantity अच्छी खासी है। Dry fruits, chocolate sauce, vanilla ice cream, साथ में इस तरह की पेस्ट्री, अमेजिंग फ्लेवर, बहुत ही बेहतरीन और यम्मी।
Ahmedabad आने के बाद मुझको सेवा कैफ़े के कॉन्सेप्ट के बारे में मालूम चला। सेवा कैफ़े को रेस्टोरेंट बोलना गलत होगा, ये एक विचार है, ये एक ऐसी जगह है जहाँ पर लोग अपनी खुशियाँ बांटने आते हैं। मेरे साथ इस समय भास्कर भाई बैठे हैं जो इस कैफ़े के साथ पिछले दस साल से जुड़े हुए हैं। अब यहाँ कुछ इस तरह से है कि मैंने आया और मैंने चाय पी, चाय पीने के बाद मुझसे कोई बिल नहीं आएगा। मेरा मन करे तो मैं इसमें कुछ भी ना रखूं, मैं अपनी खुशी बांटना चाहता हूं तो I can keep maybe five hundred rupees और थाउजेंड रुपीज़ ऑल्सो here, कोई सवाल नहीं पूछा जाएगा। तो ये कहना बिल्कुल सही होगा कि ये जो विचार है ये पूरा ट्रस्ट के बेस पे चल रहा है और आज दस साल से ये लोग यहाँ पर रन कर रहे हैं इस कॉन्सेप्ट को। लोग आते हैं, फूड खाते हैं और they share their happiness. यहाँ पर एक बॉक्स भी पड़ा हुआ है जिसका नाम है आर वेल्थ. सो अपनी विश के हिसाब से if somebody wants one can put some money there as well. Tuesday से लेकर संडे तक ये कैफ ओपन होता है, शाम को सात बजे से लेकर दस बजे तक। वॉलंटियर्स जो सर्व कर रहे हैं वो भी वॉलंटियर्स ही हैं, लाइक भास्कर भाई is a volunteer. तो अगर किसी का मन है कि मेरे को चाय बनानी आती है तो आप यहाँ पर सात बजे से लेकर दस बजे तक चाय बना सकते हैं, एंड किसी को मन है मेरे को सर्व करना है तो सर्व कर सकते हैं। You want to add something?
काफ़ी सारी चीज़ें हैं कि ये जो ट्रस्ट है वो कैसे हमें जो मिला है उसको हम दूसरों वाले तक, जो हमारे बाद जो उसके लिए कैसे हम फैलाए, ये जो खुशी की बात है वही करने की कोशिश कर रहे हैं।
So true, so true, so true. I wish कि इंडिया में ये कॉन्सेप्ट बाकी जगह भी इनिशिएट हो और लोग भी करें, but I am very happy and I am very glad to be part of Seva Cafe today. Thank you so much.
Thank you.
This is the thing where people can put money and just leave it on the table. Thank you.
Seva cafe मतलब हमारे हॉस्टल वालों के लिए घर का खाने की जगह और हमारी खुशियाँ बांटने की एक जगह। एंड हम लोग यहाँ पे करीबन महीने में एक दो बार आते रहते हैं।
नमस्ते, भारत जोशी, आ, सेवा कैफ़े में पिछले दस साल से जुड़ा हूँ और आ, मेरे कॉलेज में मैंने पूरा एक साल यहाँ पर डिश वॉशिंग में वॉलंटियरिंग किया हुआ है। और ये होम अवे फ्रॉम होम एक परिवार है, यहाँ सेवा का भाव है और खाना एक जीवन का भाग है। तो food for life, but life is not only for food. Thank you.
इस समय मैं जेल Bhajiya House आया हूँ, तो यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्या है कि जो प्रिजनर्स हैं उनको स्किल डेवलपमेंट के लिए खाना बनाना सिखाया जाता है और यहाँ पर स्नैक्स के तौर पे मेथी का गोटा मिलता है, साथ में आलू के पकौड़े मिलते हैं। मैं सामने देख रहा हूँ कि बन रहे हैं, जिससे कि साल डेढ़ साल दो साल की ट्रेनिंग के बाद जब ये एक्सपर्ट हो जाते हैं और जब ये रिलीज होते हैं तो बाहर जाके अपना फूड का बिजनेस कर सकें। तो ये चीज़ है यहाँ पर Ahmedabad में बहुत फेमस है, काफ़ी लोग आते हैं। मेरे को किसी ने बताया अगर आप बारह एक बजे जाओगे तो यहाँ पर लाइन लगती है, यानी this place is so popular. मैं अपने लिए दोनों चीज़ ले रहा हूँ खाने को।
थर्टी रुपीज़ के कूपन में दो सौ ग्राम आता है। Thank you. यहाँ पर बैठने की भी स्पेस है और खड़े होके भी खा सकते हैं, तो ये जगह सही है, आराम से <laughs> खड़े होके भजिया एंजॉय करते हैं। ये चटनी है, मेथी के गोटे को मेथी का पकोड़ा भी कह सकते हैं। पहली बार है कि मैं आलू का पकोड़ा और मेथी का पकोड़ा इस तरह से कड़ी की चटनी के साथ खा रहा हूँ। First experience. आमतौर पे हम लोग ये टोमेटो केचप इस्तेमाल करते हैं या हरी चटनी। <laughs> गुड। इसके अंदर मेथी और बेसन के अलावा हींग और जीरा का तड़का, साथ में जो कड़ी की चटनी बनी गई है जिसको बेसन से बनी है, बहुत मस्त फ्लेवर दे रहा है, लजीज स्वाद कह सकते हैं। वैसे इस तरह के कॉन्सेप्ट्स इंडिया में जगह जगह हैं, लेकिन मेरा पहला एक्सपीरियंस है इस तरह की चीज़ एंजॉय करना और इस तरह की चीज़ को एक्सपीरियंस करना खुद आकर। I am very happy. जगह भी मैंने एक्सपीरियंस करी, कॉन्सेप्ट को समझा और इस तरह से टेस्ट को भी इंजॉय किया, खास तौर पे इस कड़ी के साथ। अगर आप Ahmedabad फैमिली के साथ आते हैं, स्पेशली अगर बच्चे भी साथ में हैं, तो आपको kakaria lake ज़रूर आना चाहिए। यहाँ पर काफ़ी कुछ आप कर सकते हैं, जैसे ट्रेन राइड। ढाई किलोमीटर का इस ट्रेन राइड का सफ़र आप पंद्रह से बीस मिनट में बहुत अच्छे से इंजॉय कर सकते हैं। शाम के समय आइए, बेंच पे बैठिए और लेक व्यू एंजॉय करिए। अगर आपको जॉर्बिंग पसंद है तो आप वो भी कर सकते हैं। लेक कॉम्प्लेक्स के अंदर आपको नॉक्टर्नल जू देखने ज़रूर आना चाहिए। जू की कंस्ट्रक्शन सैंड और रॉक से की गई है। ये इंडिया का पहला नॉक्टर्नल जू है। अक्सर जू में हम देखते हैं डे टाइम में एनिमल्स एक्टिव नहीं होते, क्योंकि डे टाइम में वो रेस्ट कर रहे होते हैं। इस नॉक्टर्नल जू में दो चीज़ें बहुत खास हैं। नंबर वन, इन्होंने सेल्फ प्रोग्राम ट्यूबलाइट से एनिमल्स का स्लीप वेक साइकिल को ऑल्टर किया, जिससे हमारा दिन और एनिमल्स की रात और हमारी रात और एनिमल्स का day time. Number two, animals और विजिटर्स को कंफर्टेबल एनवायरनमेंट देने के लिए earth tube heat exchange system को इस्तेमाल किया। बाहर और अंदर के टेम्परेचर में आठ से दस डिग्रीज का फर्क है। यहां आप देख सकते हैं इंडियन पॉर्क्यूपाइन, तीन तरह के आउल, hedgehog, palm civet, leopard, striped hyena, jackal, jungle cat, fruit bat और भी काफ़ी सारी एनिमल्स। मंडे को kakaria lake और जू मेंटेनेंस के लिए क्लोज रहता है। जू विजिट करना और kakaria lake भी विजिट करना हमारे लिए बहुत ही इंजॉयबल एक्सपीरियंस रहा। मैं यहाँ रुका होटल ला थ्री सिक्सटी फाइव में। ट्विन शेयरिंग बेसिस पर यहाँ पर टैरिफ मुझे पड़ा अठारह सौ पचास रुपये, eighteen fifty rupees. Overall room service और हाउसकीपिंग अगर बात करें तो एवरेज है, ना अच्छी ना बुरी। फूड तो मैंने यहाँ ट्राई नहीं किया, इसके लिए कोई एक्सपीरियंस नहीं है। इस होटल की विनिंग स्टोरी है हार्ट ऑफ the city, यानी लोकेशन इतनी गोल्डन है कि लॉ गार्डन के एकदम सामने है। पहले दिन जब मैं सुबह होटल से लॉ गार्डन की तरफ जा रहा था तो मैंने यहाँ पर टूटी चौक देखा, बहुत खूबसूरत है। ये बड़ा सा यहाँ पर एक टूटी लगा हुआ है, यानी टैप, जिसको नजदीक जाके जब मैंने देखा तो अंदर एक ट्रांसपेरेंट पाइप है। दूर से देखने में ऐसा लगता है कि टैप हवा में हैंग कर रहा है। लॉ गार्डन जब मैं मॉर्निंग वॉक सुबह करने जाता था तो मैं देखता था कि काफी खूबसूरत और वेल मेंटेन्ड पार्क है। फिटनेस एंथुजियास्ट सुबह पांच बजे से यहां पर आ जाते हैं, अपने हिसाब से हर कोई एक्सरसाइज करता है। तो कुल मिला के मेरे को डेली पार्क आना बहुत अच्छा लगता था। ये location is really golden. Law garden तो अपने आप में ही लैंडमार्क है। मैं इस समय प्रतिमा बहन के साथ हूं। मैम गांधी इंस्टीट्यूट के साथ बचपन से जुड़ी हुई हैं। मैम, आप हमें इस आश्रम के बारे में कुछ बता सकते हैं?
हाँ जी, ये Sabarmati ashram, साबरमती नदी का किनारा, सौ साल पुराना गांधी जी का कर्म भूमि ये रही रही। तो पांच हेरिटेज प्लेस हैं, वो सौ साल पुराने हैं। तो मगन निवास, प्रार्थना भूमि, हृदय कुंज जो गांधी जी का निवास स्थान रहा, ये मीटिंग रूम जहां सब उनकी ओरिजिनल चीजें रखी हैं, विनोबा कुटीर, मीरा कुटीर और नंदिनी निवास। तो ये विजिटर्स के लिए तीन सौ पैंसठ दिन खुला रहता है और साढ़े आठ बजे से साढ़े छह बजे तक। ये फादर ऑफ our nation का जो कर्म भूमि रही, यहीं से इम्पोर्टेंट उन्होंने यात्रा शुरू किया, दांडी यात्रा। तब उन्होंने जाते समय प्रतिज्ञा लिया कि जब तक मेरा देश आजाद नहीं होगा मैं इस आश्रम में वापस नहीं आऊंगा। उसके बाद जाने के बाद यहाँ से उन्होंने सेवाग्राम आश्रम वर्धा अपना मुकाम बनाया। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट समय रहा हमारे देश की आज़ादी की लड़त का, जो important movements, social activities Gandhi ji ने यहाँ से शुरुआत किया, वो ये कर्मभूमि रही गांधी जी की।
धन्यवाद मैम।
नमस्ते।
कोई भी धागा लगाकर हम उसको कॉटन के ऊपर रखेंगे तो वो अपने आप ही जुड़ जाएगा। ये देखो, इसको पकड़ कर मैंने ट्विस्ट किया तो इतना जो बना हुआ धागा है वो टाइट भी हो गया। ये जाता है हैंडलूम में, तब कपड़ा बनेगा खादी, मैनुअल प्रोसेस।
आज का डे एंड करने के लिए मैं इस समय पहुंचा हूं खेतला आपा की शॉप पर, कर्णावती क्लब के सामने। इतनी भीड़ देख के ना किसी भी स्टैंडर्ड से नहीं लग रहा कि लोग सारे यहाँ पर चाय पीने आए हैं, और इस समय रात के बारह बज चुके हैं। भाई इतने बड़े बर्तन में आप लोग कितने लीटर चाय बना रहे?
चालीस लीटर की।
चालीस लीटर चाय। और एक दिन में कितना दूध इस्तेमाल करते हो?
एक हजार लीटर।
मैं सुन के हैरान हूँ, एक हजार लीटर दूध इस्तेमाल होता है डेली बेसिस पे यहाँ पे चाय बनाने के लिए। सिगड़ी पे चाय बन रही है, कमाल है, जबरदस्त। तो अब ये चाय कंप्लीट होगी, अब इसको छानोगे। इस समय रात को सवा बारह बज चुके हैं। इतनी भीड़ देख के तो ऐसा लग रहा है जैसे शाम के आठ बजे हो। तो सुबह अगर मैं आ, मैंने पता लगा पाँच बजे छः बजे भी आपकी शॉप चलती है सुबह,
सुबह
सुबह चौबीस कलाक चल रहा है।
और सुबह अगर पाँच बजे भीड़ होती है।
रात तो तीन बजे आते हैं तो बोलते हैं कि रात ना दस बजे।
ये भीड़ देखते देखते और बात करते करते मैं भूल ही गया कि चाय को भी गौर फरमा के पिया जाए।
कैसा ड्रेस है?
आ, मेरे को ऐसा लग रहा है पीने से आपकी चाय के अंदर ना जो टोटल गेम है ना वो दूध की है, जो मिल्क की क्वालिटी है ना वो बेहतर है। और जो दूध को आप लोग आ, करते हो ना ऐसे, हाँ वो मैं देख रहा हूँ कि ये हो रही है।
हिलाते हैं अर्धी अर्धी कलाक अर्धी कलाक मारते,
एक तो दूध का ऐसा हिलाकर उसको काटना और दूसरा नीचे सिगड़ी में होना। हाँ, बाकी सब तो क्या है वो चाय पत्ती और इलायची का फ्लेवर है, मस्त। लेकिन बड़ी मेहनत का काम है कि एक घंटा लगाते हो आप लोग चाय बनाने में।
एक घंटा लगता है।
फैंटास्टिक। मैंने आ, आज तक कभी चाय की दुकान पे इतनी भीड़ नहीं देखी, तो मेरे लिए तो अपने आप में बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है। आप लोग सही मेहनत वाला काम कर रहे हो। <laughs> आप लोग राजकोट से हो ना? बाकी एक्सपीरियंस बढ़िया। यहाँ पर आके चाय एंजॉय करना, एकदम दूध में गाड़ी, राइट। रात को साढ़े बारह बजे ये फूड जर्नी समाप्त हो रही है चाय पीने के बाद। अगर आपके Ahmedabad रिलेटेड कुछ एक्सपीरियंसेस हैं तो जरूर बताइएगा, मैं हमेशा की तरह इंतजार करूंगा आपके कमेंट्स का। That's it, thanks for your time.